Hey guys, welcome to our channel. आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। ऑल ऑफ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन प्रेस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो लंबी रहने वाली है, पहले बता दूँ, पूरी की पूरी इसमें डिस्कशन होगी कि किस तरह से RRB PO की फाइनल कट ऑफ, जो मोस्ट एक्सपेक्टेड, मोस्ट एक्सपेक्टेड का मतलब क्या है कि यार लगभग कट ऑफ के अराउंड रहेगी अपनी चीज़ें। अपनों ने मेंस का किया था RRB PO मेंस की expected most expected cut off का वीडियो किया था, उसमें कट ऑफ बताई थी सत्तर से पचहत्तर, पूरा निचोड़ निकाल के, और कट ऑफ गई थी सेवेंटी वन राजस्थान की, ठीक है। मोस्टली स्टेट की यही थी, सेवेंटी वन टू फाइव यही थी, ठीक है। वो सारी चीज़ें इस वीडियो में अपने कवर करेंगे। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आप लोगों को, ताकि जो भी अपडेट आए वो आपको मिलती रहे। सेकंड पे आपको अपना Telegram channel ज्वाइन कर लो, वहाँ पे एक इंटरव्यू वाला ग्रुप भी है और एक अपना नॉर्मल जो चैनल है टेलीग्राम का, जिसमें सारी अपडेट्स मिलती है हैंड टू हैंड, जो यूट्यूब पे नहीं आ पाती वो अपडेट भी वहाँ पे मिलती है। नेक्स्ट वैकेंसीज क्या आएगी, क्या फॉर्म्स रहने वाले हैं, क्या स्टूडेंट के अटैम्प्ट है, क्या एग्जाम के अंदर है, सारी चीज़ें वहाँ पे मिलती है। अब अपने बात करते हैं RRB PO final cut off की। बहुत सारे स्टूडेंट इस वीडियो का वेट कर रहे होंगे, तो पूरी कैलकुलेशन अपनों ने निकाली है। और फर्स्ट ऑफ ऑल आपका काम क्या होगा, इस वीडियो के नीचे कमेंट करना है कौन सा आपका स्टेट है, कितने आपके अटैम्प्ट है, कौन सी आपकी कैटेगरी है, आपका इंटरव्यू एवरेज गया है, बढ़िया गया है या बहुत बेकार गया है, वो चीज़, क्योंकि उस चीज़ से फ़र्क तो पड़ना नहीं है इंटरव्यू वाली से, क्योंकि मार्क्स वो अपने हिसाब से डिसाइड करने के किस स्टूडेंट को कितने मार्क्स देने हैं। पर अपने मान के चलते हैं कि यार एवरेज साठ से अस्सी के बीच में स्टूडेंट को मार्क्स मिलेंगे, और हमारी तरफ से तो बेस्ट विशेष है एक जनवरी के लिए सभी को। तो अपने इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं अभी। देखो, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये जो कट ऑफ आप लोग सामने देख रहे हो ना, ये कट ऑफ है इस साल की मेंस RRB PO मेंस की कट ऑफ है ये, जिसमें आप लोगों को अलग अलग स्टेट्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। दो हज़ार चौबीस की कट ऑफ है ये, ठीक है। तो इसमें आप लोग बहुत सारे स्टेट की कट ऑफ आप लोगों को यहाँ पे दिख रही होगी, सेवेंटी के अराउंड ही घूम रही है, है ना। तो ये वाली कट ऑफ आप लोगों के लिए seventy one, seventy five general category की बहुत सारे स्टेट कम भी है कट ऑफ। जैसे आप बात करो गुजरात की फोर्टी एट है, जो फिफ्टी से भी कम है, ठीक है। बट अभी अपने एक आइडियल सिचुएशन ले रहे हैं राजस्थान स्टेट की, ठीक है, जनरल कैटेगरी की। तो यहाँ पे ये वाला राजस्थान स्टेट है और यहाँ पे जो कट ऑफ रही है जनरल कैटेगरी वो seventy one point one three cut off है, ठीक है। O B C E W S equal रहती है यहाँ पे, ठीक है। पंजाब की सेवेंटी फाइव है और कौन सा मोस्ट एक्सपेक्टेड स्टेट है, उत्तर प्रदेश की सेवेंटी वन है। उत्तर प्रदेश और राजस्थान में ज़्यादा फर्क नहीं है। और गुजरात की देखो यहाँ पे, क्योंकि इनमें वैकेंसीज बहुत ऐड हुई है इस बार, राजस्थान, गुजरात और उत्तर प्रदेश, तीन स्टेट के अंदर bank ऑफ बड़ौदा ने वैकेंसी ऐड की है, तो उसका बहुत ज़्यादा फर्क पड़ेगा। और राजस्थान के अंदर लगभग दो हज़ार कैंडिडेट ने इंटरव्यू दिया है, मैं आपको बता दूं लगभग दो हज़ार का है, ऑफिसर स्केल वन की बात हो रही है, ठीक है। तो ये कट ऑफ आप लोगों के सामने। अब अपने एक बार लास्ट ईयर की कट ऑफ देख लेते हैं, फिर अपने इस पर डिस्कशन करेंगे। ये RRB PO मेंस की लास्ट ईयर की कट ऑफ है दो हज़ार तेईस की।
तो यहाँ पे मैं फिर राजस्थान स्टेट को आइडियल मान रहा हूँ। तो ये वाला राजस्थान, क्योंकि राजस्थान ऊपर रहता था हमेशा, और 75.63 कट ऑफ़ थी लास्ट ईयर की, मेंस की कट ऑफ़ है ये 75.63, ठीक है। इसके बाद जो फाइनल कट ऑफ़ है लास्ट ईयर की है ये कट ऑफ़, तो यहाँ पे फिर से अपने देख लो, ये हाफ़ इस साइड है और हाफ़ इस साइड है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग नोट कर लेना। और यहाँ पे राजस्थान स्टेट ये वाला रहा, और यहाँ पे जो जनरल कैटेगरी कट ऑफ़ है वो 51.25 कट ऑफ़ रही है, यानी इंटरव्यू को मिला के। और जो ई डब्ल्यू है उसकी अपने रही है 48.45, और जो ओबीसी है उसकी रही है 48.25, यानी ओबीसी की कट ऑफ़ कम जाती होती है ई डब्ल्यू से। और उसके बाद एस सी एस टी की कट ऑफ़ है, ठीक है। तो ये वाला सिनेरियो सामने आपके। और ये रिजर्व लिस्ट की कट ऑफ़ है लास्ट ईयर की। देखो राजस्थान की बात करूँ 49.45 वाला सिलेक्शन ले गया। देखो यहाँ पे forty fifty one point two five है final cut off general category Rajasthan. Reserve list के अंदर 49.45 वाले का सिलेक्शन हो गया, ठीक है। इसी तरह से ओबीसी के अंदर 47 वाला और इसके अंदर 48 वाला, ठीक है। ये सारी कट ऑफ्स अपने सामने आ गई। अब अपने बात करते हैं आइडियल सिचुएशन क्या रहने वाली है। उससे पहले मैं आपको समझा दूँ कि जो मेंस का आपका रहता है ना 200 नंबर का, ये आपके मतलब मेंस के 200 मार्क्स रहते हैं, इनको 80 में कन्वर्ट किया जाता है, ठीक है। और जो आपका इंटरव्यू रहता है हंड्रेड मार्क्स का, उसको 20 में कन्वर्ट किया जाता है, यानी इन दोनों को मिला के 100 की कट ऑफ़ बनती है, जो फाइनल कट ऑफ़ होती है। जो अभी मैंने आपको दिखाई ना फाइनल वाली कट ऑफ़, ये वाली कट ऑफ़ बनती है जो, ये इक्यावन पॉइंट पच्चीस, ये सौ में से है, ठीक है। ये बनती कैसे वो देख लो। अब मान लो आपके मार्क्स आ रहे हैं अस्सी, आपके नंबर नब्बे नंबर आ रहे हैं मान लो मेंस में, ठीक है, दो सौ में से नब्बे आ रहे हैं, तो इसको आपको क्या करना है, पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर देना है डायरेक्टली, तो आपके मेंस के मार्क्स हो गए छत्तीस, ठीक है, समझ में आ गया। नब्बे नंबर आ रहा है, पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई कर दो, छत्तीस नंबर हो गए आपके। इंटरव्यू में मान लो आपको पचहत्तर नंबर दिए, सौ में से पचहत्तर नंबर दिए, ठीक है, तो इसको आप लोग क्या करोगे, पाँच से डिवाइड कर दो, तो यहाँ पे इंटरव्यू में आपको पंद्रह मिल गए, पंद्रह इंटरव्यू में मिल गए और इधर से छत्तीस आ गए, तो आपके फाइनल मार्क्स बन गए फिफ्टी वन। कि आप राजस्थान से तो सिलेक्ट नहीं हो, लास्ट ईयर की बात कर रहा हूँ मैं, लास्ट ईयर की कट ऑफ के अकॉर्डिंग, क्योंकि इक्यावन पॉइंट पच्चीस है, बट आप रिजर्व लिस्ट के अंदर आ जाओगे, ठीक है। तो ये वाला सिनेरियो है लास्ट ईयर का, और इस तरह से कट ऑफ के जो मार्क्स हैं अपने वो कहीं ना कहीं कैलकुलेट होते हैं। अब अपने बात करते हैं सिनेरियो पे, ठीक है। तो ये वाला सिनेरियो है लास्ट ईयर का, पहले चीज़ों को समझो। ये मैंने राजस्थान जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रखी है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखो आप लोग मेंस की जो कट ऑफ है ना जनरल की 75.63, और मेंस के जो मार्क्स मान लो किसी कैंडिडेट के 80 नंबर आ रहे हैं, तो पिचासी नंबर आ रहे हैं, ठीक है। पहले अपने 80 वाला डिस्कस कर लेते हैं ना, 80 वाला मान लो 75.63 कट ऑफ थी, पाँच नंबर ऊपर है कट ऑफ से, 80 मार्क्स आ गए किसी स्टूडेंट के, ठीक है, 80 नंबर आ गई। अब 80 को अगर पॉइंट फोर से करेंगे तो कितना आ जाएगा, 32। अब उसके मेंस के मार्क्स कितने हो गए, 32, बट कट ऑफ कितनी थी, कट ऑफ थी इक्यावन पॉइंट पच्चीस, fifty one point two five cut off थी, ठीक है। तो अब उसको अगर कहीं ना कहीं सिलेक्शन लेना है अपना फाइनल लिस्ट के अंदर बिना रिजर्व लिस्ट के, तो उसको इंटरव्यू में कितने नंबर चाहिए, उसको इंटरव्यू नंबर चाहिए छियानवे पॉइंट पच्चीस, यानी उन्नीस पॉइंट पच्चीस, बीस में से उन्नीस पॉइंट पच्चीस चाहिए उसको, ठीक है।
ये Interview वाले यहाँ पे आउट ऑफ ट्वेंटी है, सौ नहीं है, ठीक है, आउट ऑफ ट्वेंटी, ये चीज़ ध्यान रखना। तो यहाँ पे उसको उन्नीस नंबर चाहिए, थोड़ा सा इम्पॉसिबल है बट पॉसिबल भी है। अगर Interview अच्छा गया है, सारी चीज़ें आपने एक्सप्लेन की है, आपका कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा था, तो मिल सकते हैं मार्क्स, कोई बड़ी बात नहीं है, सिलेक्शन हो सकता है अस्सी वाले का भी। लास्ट ईयर की बात हो रही है, ठीक है। अब थोड़ा सा ऊपर बढ़ते हैं। अब मान लो उसके नंबर थे कहीं ना कहीं एट्टी फाइव, एट्टी फाइव मार्क्स थे उसके, यानी दस नंबर ज़्यादा थे कट ऑफ से मेंस के अंदर, और उसका जो फाइनल स्कोर बन गया वो थर्टी फोर बन रहा है मेंस के अकॉर्डिंग, और उसको कितने नंबर चाहिए, उसको चाहिए eighty six point two five number अगर फाइनल सिलेक्शन उसको लेना है, यानी लगभग सत्रह नंबर उसको Interview में चाहिए बीस में से, ठीक है। अब तीसरी सिचुएशन क्या है, अगर मान लो उसके नंबर रहते हैं पिचानवे, जो कि बीस नंबर ज़्यादा है कट ऑफ से, अगर बीस नंबर ज़्यादा है कट ऑफ से है, उसका स्कोर कितना बन जाएगा मेंस का दो सौ में से अड़तीस बन जाएगा सौ में से, ठीक है, पॉइंट फोर से मल्टीप्लाई करना पता ही आपको। अब Interview के अंदर उसको कितने नंबर चाहिए, Interview के अंदर उसको चाहिए छियासठ पॉइंट पच्चीस मार्क्स, यानी बीस में से बोलूँ तो तेरह पॉइंट पच्चीस चाहिए, तब उसका फाइनल सिलेक्शन होगा। अब इसके अनुसार जो सिलेक्शन के चांसेस है वो किसके हैं, सिलेक्शन के चांसेस उस बंदे के ज़्यादा है जिसके बीस नंबर ज़्यादा है। सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा, अभी वीडियो छोड़ के मत जाना, ठीक है। तो बीस नंबर जिसके ज़्यादा है कट ऑफ से, बट उसका Interview अच्छा नहीं गया है, बहुत ही मतलब एवरेज सा गया है, बहुत ही बेकार सा गया है, उसको तेरह नंबर मिल जाएंगे, तो वो फाइनल सिलेक्शन ले जाएगा अगर बीस नंबर ज़्यादा है। अब एक ऐसा कैंडिडेट है जिसका मेंस तो अच्छा नहीं गया, उसके सिर्फ पाँच ही नंबर ज़्यादा है, यहाँ पे देखो आप, उसके पाँच ही मार्क्स ज़्यादा थे कट ऑफ से, बट उसने क्या किया, अपना Interview बहुत अच्छा बनाया, Interview के अंदर सारी चीज़ें एक्सप्लेन की, उसका कॉन्फिडेंस लेवल भी अच्छा था, मतलब इंटरव्यूअर उससे खुश हो गया और उसको नंबर दे दिया उन्नीस पॉइंट पच्चीस, यानी नाइन्टी सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो उसका भी सिलेक्शन हो जाएगा। इसलिए बोलते हैं कि अगर चाहे आपकी मेन से पाँच नंबर ज़्यादा हो, दस नंबर ज़्यादा हो, पंद्रह नंबर ज़्यादा हो, बीस नंबर ज़्यादा हो, आपका Interview बहुत ज़्यादा रोल अदा करेगा। Interview आपका अच्छा गया है, मेंस के मार्क्स कुछ नहीं कर पाएंगे। समझ में आ गया। अब मान लो पिचानवे नंबर थे इस बंदे के, अगर उसको Interview में ग्यारह नंबर ही मिलते हैं यहाँ पे, तो वो तो फेल हो जाना था ना, बीस नंबर एक्स्ट्रा लेके भी कोई फायदा नहीं था। बट ये बंदा अस्सी नंबर लेके आ रहा है, पाँच नंबर ज़्यादा लेके आ रहा है, बट उसका Interview बहुत अच्छा गया है, तो वो फाइनल सिलेक्शन ले जाएगा। तो ये वाली कैलकुलेशन रहती है कहीं ना कहीं आपकी फाइनल कट ऑफ के लिए। ये है जनरल कैटेगरी की रिजर्व लिस्ट की लास्ट ईयर की सिनेरियो की बात करें, ठीक है। अगर उसकी सेवेंटी फाइव कट ऑफ थी, एट्टी मार्क्स उसके आए मान लो मेंस के अंदर, तो उसके थर्टी टू हो गए, और Interview उसका गया है सत्रह पॉइंट पैंतालीस, यानी लगभग सत्तासी नंबर उसको Interview मिले हैं, तो वो रिजर्व लिस्ट में आ जाएगा कैंडिडेट। मानो देख लो पाँच नंबर ऊपर होने के बाद अगर Interview अच्छा गया तो वो आ जाएगा इसमें रिजर्व लिस्ट में। Interview कितना ज़्यादा रोल अदा हो रहा है, ठीक है। तो लास्ट ईयर तो पाँच नंबर ज़्यादा वालों के सिलेक्शन हुए हैं, जनरल कैटेगरी बात हो रही है, ई डब्ल्यू एस ओबीसी से कमी है, ठीक है, वो अपना उस हिसाब से कैलकुलेशन कर लेना। तो अगर किसी ने उन्नीस नंबर ले गए हैं, यानी छियानवे नंबर उसको किसी मिले कैंडिडेट को, मेरे जानकारी में कैंडिडेट को बहुत सारे कैंडिडेट को मिले लास्ट ईयर ninety five, ninety six number मिले हैं, ठीक है। तो ये वाला सिनेरियो पूरा रहा था लास्ट ईयर। इस साल की बात करते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ की।
ठीक है। इस साल की मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ दो मानी है, देखो, ठीक है। मेरे को जहाँ तक लग रहा है, राजस्थान स्टेट की बात कर रहा हूँ मैं, forty nine, forty nine, forty nine, तीन सिनेरियो ये है। एक मैंने कट ऑफ माना है फिफ्टी, क्योंकि लास्ट ईयर से कट ऑफ कम जाना है। लास्ट ईयर जो मेंस का कट ऑफ था सेवेंटी फाइव था, इस साल जो मेंस का कट ऑफ है सेवेंटी वन है, चार नंबर कम है। तो इस हिसाब से मैं एक नंबर ही कम कर रहा हूँ, ठीक है। एक नंबर तो फाइनल कट ऑफ कम जा ही सकता है उस हिसाब से, अगर ज़्यादा गया तो फिर वो आपकी किस्मत है। एक नंबर तो कम जा ही सकता है, पचास नंबर मान लेते हैं आइडिया, ठीक है। कट ऑफ कितनी है, seventy one point one three. Mains में मार्क्स कितने आए आपके, पिचासी आए। नंबर कितने बन गए आपके, चौंतीस बन गए। Interview में आपको सोलह नंबर दिए, यानी अस्सी मार्क्स Interview दे दिए आपको, और आपका मार्क्स बन गए सोलह, तो आप कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो जाओगे। ये कट ऑफ जाती है पचास वाली, एक्सपेक्टेड लिखा हुआ है ऊपर देख लेना, बाद में आके कहो सर आपने तो बताया था पचास ही जाएगी, बट एक्सपेक्टेड लिखा हुआ है। यहाँ पे मान लो नाइन्टी फाइव आ रहे हैं उसको, ठीक है, और उसका Interview अगर बहुत एवरेज से गया है उसका नाइन्टी फाइव उसके मेंस में Interview में बारह नंबर यानी साठ नंबर ही मिले हैं, तो भी वो सिलेक्शन ले जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखो seventy one point one three, यहाँ पे उसके नब्बे नंबर है, अगर उसके मेंस में नब्बे नंबर है और उसका Interview एवरेज सा गया है, मतलब चौदह नंबर तो उसको मिल ही जाएंगे, सत्तर नंबर उसको Interview मिल जाते हैं, तो भी उसके छत्तीस ये हो गए मेंस के, चौदह ये हो गए, पचास में उसका सिलेक्शन हो जाएगा। तो इस बार मैंने पोल करवाया ग्रुप के अंदर, सच्चाई बता रहा हूँ आपको, नब्बे नंबर से नीचे नीचे स्टूडेंट है, एक्सपेक्टेड मार्क्स की बात हो रही है अभी तो, जो स्टूडेंट ने रो मटे रो मार्क्स अपने कैलकुलेट किए वो नब्बे नंबर से नीचे नीचे है सारों सभी स्टूडेंट के। और जो Interview वाला ग्रुप है उसमें पोल पड़ा हुआ है, जाके आप लोग भी अपना पार्टिसिपेशन दिखा सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, ठीक है। अब फोर्टी नाइन वाले कट ऑफ का क्या सिनेरियो रहेगा, अगर आपके पिचासी भी आते हैं मेंस के अंदर तो आपके थर्टी फोर ये बन गए, पंद्रह यहाँ से उठा लोगे आप Interview से, पचहत्तर मिले Interview तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा फोर्टी नाइन में। अगर आपके नाइन्टी फाइव है यहाँ पे और Interview आपको बहुत ही ज़्यादा एवरेज गया, मतलब बहुत ही ज़्यादा गंदा Interview गया है, पचपन नंबर आपके आ जाएंगे, ग्यारह नंबर तो आ ही जाएंगे बीस में से, थर्टी एट ही हो गए फिर भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। सेवेंटी वन यहाँ पे है, नब्बे नंबर देखो मैंने वही बोला कि नब्बे से नीचे नीचे है, अब नब्बे वाले भी बहुत सारे स्टूडेंट होंगे, ऐसी बात नहीं है, बट मेजोरिटी जो है ना वो नब्बे से नीचे है। मेजोरिटी कहाँ पे स्टैंड कर रही है, यहाँ पे स्टैंड कर रही है मेजोरिटी एट्टी फाइव वाले पे। तो यहाँ पे Interview अगर आप तेरह नंबर मिलते हैं, सिक्सटी फाइव मिलते हैं और मेंस में छत्तीस आते हैं तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मतलब ये दो सिनेरियो मैंने आपको क्लियर कर दिया कि फोर्टी नाइन कट ऑफ जाती है तो आपका सिलेक्शन इस इस बेस पे हो सकता है कि आपके maths में मार्क्स कम हो बट आपका Interview बहुत अच्छा गया हो, ठीक है। दूसरे सिनेरियो मैंने लिया पचास नंबर वाला कि आपका मेंस अच्छा गया, Interview भी अच्छा गया तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा है, Interview बहुत ज़्यादा खराब है, फिर भी सिलेक्शन हो जाएगा। अगर मेंस बहुत ज़्यादा खराब नहीं है, मतलब पिचासी नब्बे नंबर के राउंड आ रहे हैं बट Interview भी एवरेज सा गया, ज़्यादा बढ़िया नहीं गया, फिर भी आप लोगों का पचास में सिलेक्शन हो जाएगा। अब ये देखने वाली बात है कि कट ऑफ क्या रहेगी। जहां तक मुझे लगता है राजस्थान स्टेट की मैं ओनली बात कर रहा हूँ, कट ऑफ जो है ना लास्ट ईयर इक्यावन पॉइंट पच्चीस थी, फाइनल कट ऑफ बता रहा हूँ, और इस बार वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा ऐड हुई है। और सेकंड, सेकंड जो रीजन मैं बताऊँ ना आपको, सेकंड रीजन क्या है, सेक्शनल टाइमिंग मेंस के अंदर लास्ट ईयर नहीं थी, इस बार थी। इसका क्या फर्क पड़ेगा वो समझ लो थोड़ा सा।
इसका ये वाला इफेक्ट पड़ रहा है यहाँ पे अपने कि लास्ट ईयर जो maths प्लस reasoning के अंदर अटैम्प्ट थे ना स्टूडेंट के, तो reasoning के अंदर तो लगभग लगभग थर्टी अटैम्प्ट थे स्टूडेंट के, maths के अंदर पंद्रह एक अटैम्प्ट थे, ठीक है। तो यहाँ पे स्टूडेंट के अटैम्प्ट कितने थे, लगभग फोर्टी फाइव से फिफ्टी के बीच में अटैम्प्ट थे, मोस्टली स्टूडेंट की बात हो रही है यहाँ पे। इस बार क्या है, maths के अंदर वही पंद्रह एक मान लेते हैं अपने, और reasoning के अंदर क्या हो गया इस बार, इस बार बीस पे केम हो गया। तो ये वाली चीज़ कहीं ना कहीं पैंतीस से लेके और पैंतालीस के बीच में रह रही है, ठीक है। तो ये पाँच पाँच का मतलब हो गया सेवन पॉइंट समथिंग, ठीक है, यानी वन पॉइंट टू फाइव से मल्टीप्लाई होते हैं आपके maths और reasoning के नंबर जो होते हैं। तो ये वाला सर यहाँ पे देखने को मिलेगा। दूसरा क्या मिलेगा, जीए सेक्शन। जीए सेक्शन के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके मेंस फेल हो चुके हैं। वन पॉइंट सेवन फाइव का टॉप थी शायद जीए की इस बार जनरल कैटेगरी की, वो भी क्वालिफाई नहीं कर पाए स्टूडेंट। तो आप खुद देख लो, जितने भी स्कोर कार्ड यूट्यूब पे है ना, मैंने सारे देख लिए। जो भी स्टूडेंट कहीं ना कहीं सेलेक्ट नहीं हुए उन्होंने अपने स्कोर कार्ड पब्लिश कर रखे हैं यूट्यूब शॉर्ट्स के अंदर या वीडियो, मैंने सारे स्कोर कार्ड एनालाइज कर लिए हैं। जीके के अंदर दस नंबर से ज़्यादा बहुत रेयर स्टूडेंट है। मैथ्स reasoning के अंदर चालीस अटैम्प्ट वाले बहुत कम स्टूडेंट है, बहुत ही कम। मैथ्स reasoning के अंदर पैंतीस, तीस, पैंतीस, तीस, अट्ठाईस, सत्ताईस ये वाले अटैम्प्ट आ रहे हैं मिला के दोनों को। तो ये सारा सिनेरियो आप लोगों के सामने रखना था। बाकी अभी जो Interview जिनका हुआ है उनके मार्क्स आएंगे, वो आएंगे अपने लास्ट ईयर आए थे, मैं बता देता हूँ आपको, ग्यारह दिसंबर को आ गए थे लास्ट ईयर को। मान के चलो कि ग्यारह से तेईस दिसंबर के बीच में ये मार्क्स आपको पब्लिश हो जाएंगे वेबसाइट पे। उस टाइम अपने दूसरी वीडियो कर लेंगे कि पोल करवा लेंगे कितने मार्क्स बन रहे हैं आपके उस हिसाब से कैटेगरी वाइज। बट आप लोग अपना जरूर शेयर कर देना, और ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने हैं। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए, और कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, और टेलीग्राम के दोनों चैनल आप लोग ज्वाइन कर लो। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.